नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका ऑनलाइन एक्सपर्ट चैनल में तो आज हम जिसके बार में वीडियो बनाने चाहरे हूं है वो किछ रिव्यू नहीं है मुझे कुछ वीवर्स ने कमेंट करके पूछा था कि सॉफ्ट टच और कमफर्ट में से ज्यादा अच्छा पौन है और सस्ता पौन सा है तो सबसे पहली बात तो आप यहां पर देख सकते हैं मैंने दोनों का ही पाउश लिया हूए और दोनों ही तीन-तीन रुपे के पाउश यह देखिए यहां पर और आप इसे दोनों ही तरह यूज कर सकते हैं बकेट में भी यूज कर सकते हैं और वाशिंग मशीन में भी यूज कर सकते हैं यहां पर भी ऐसा ही है कि आप किस तरह से यूज करने हैं वो पूरा इस पर दिया हुआ है और रही बात इसका प्राइस अगर आप बॉटल भी लेते हैं तो मामूली साही फरक आता है और दूसरी बात यह आपको कॉंफर्ट जो है यह आपको तीन अलग-अलग खुश्बूओं में मिल जाएगा जैसे तीन अलग-अलग खुश्बूओं में मिलेगा लेकिन यह जो सॉफ्ट टच है इसके काफी सा अलग-अलग है इसके हैं यह काफी सारी खुश्बूओं में मिलता है जो यह मैंने पाउच लिया है यह आंटी-जर्म है यहाँ पर देख सकते हैं आंटी-जर्म फामूला है तहां अगर जिनके घर में जैसे की छोटे बच्चे हैं आप उनके कपड़े धोते समें कंडिश करते हैं तो अगर आप उसकी जगह यह सौफ्ट टच ले लेते हैं तो आपको अलग से डेट ओल और यह अलग कंडिशनर यूज करने की जरूरत नहीं पड़ेगी है तो इस वाले पाउच का यह प्लस पाउंट है आपके लिए यह एक अलग से बेनिफिट है सौफ्ट टच का बाकी सब तो सब सेम ही है मैंने खुद ही से यूज किया हुआ है इन दोनों को ही खुश्बू दोनों की ही बहुत अच्छी है और दोनों का जो कंप्रो को कंडिशन करता है वो एक तरह का ही है और भी जानकरी के लिए आप इस वीडियो को आनते तक दिखिए तो इसमें क दिला नहीं है उसके फ्लेवर यह भी बड़े मुश्किल से मुझे मिला यह पाउच इसमें आपको तीनों फ्लेवर आपको मार्केट में एजिली मिल जाएंगे इसके अलावा और एक बात कि एक विएर ने मुझे कमेंट करके मतलब विएर ने कमेंट करके पूछा था कि अ क्यों करना चाहते हैं अपने कपड़ों को इससे अच्छा तो आप इजी यूज कीजे इजी जो है यह अगर तीन रुपे का है तो वह दस रुपे का पाउच आता है उसमें अगर आप गरम कपड़ों को अगर आप धोते हैं उसमें तो आपको कपड़ों को क्लीन भी करता ह साथ ही साथ वह कंडिशनर भी करता है तो वह भी टूइन वन का काम करता है नहीं तो आप नार्मल डिटर्जेंट से अगर आपको प्रेध होते हैं तो खराब हो जाते हैं रॉफ हो जाते हैं अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो शेयर कीजिए लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए बेल आइकन को प्रेस कीजिए